नमस्कार, मैं harishankar vyas। इस सप्ताह गपशप लिखते हुए नरेंद्र मोदी, अरविंद केजरीवाल और राहुल गांधी पर विचार बना और ये समझ आया कि सन 2022 में इन तीनों ने जितनी मेहनत की है वह कमाल की है। तीनों ने अपने आप को एक तरह से झोंका हुआ है। सोचें सन 2022 की भारत की कुल राजनीति पर, और उस राजनीति में सिर्फ ये तीन चेहरे हावी हैं। शुरुआत उत्तर प्रदेश के चुनावी घमासान से थी और अंत उस गुजरात चुनाव से है जो नरेंद्र मोदी और उनकी सरकार की जान है, सत्ता का तोता है। नरेंद्र मोदी ने पूरे साल जनता को लुभाने मोहने के लिए जो मेहनत की वह उनका नया रिकॉर्ड है। ऐसे ही अरविंद केजरीवाल का सन 2022 की मेहनत का कमाल है। तो पंजाब में आपकी सरकार है तो गुजरात में मोदी को चुनौती देते हुए वे हैं। ऐसे ही राहुल गांधी का मामला है। उन्हें शहजादे, आराम परस्त और कैजुअल नेता के रूप में भाजपा ने प्रचारित किया था, लेकिन उन्होंने कन्याकुमारी से कश्मीर की पैदल यात्रा शुरू करके सबको हैरान किया। तभी सोचने वाली बात है कि तीनों या कि नरेंद्र मोदी, अरविंद केजरीवाल और राहुल गांधी की मेहनत पर भारत की राजनीति व लीडरशिप की तासीर में क्या कुछ जाहिर हो रहा है। इससे तीनों की प्रकृति, इरादों और परिणामों का क्या फर्क झलकता है। पहला सवाल है, मोदी, केजरीवाल व राहुल गांधी भला किस जिद्द में इतनी मेहनत करते हुए हैं? यह सही है कि नरेंद्र मोदी सत्ता में है, इसलिए उनकी मेहनत सत्ता की सुख सुविधाओं के साथ है। बावजूद इसके यह हकीकत अपनी जगह है कि वे सन 2014 से अपनी उंगली पर भाजपा, संघ और भक्त हिंदुओं का गोवर्धन पर्वत उठाए हुए हैं। अकेले सब कुछ करना उनकी कमाल की बात है। उन्हीं की तरह वैयक्तिक तौर पर अरविंद केजरीवाल और राहुल गांधी ने भी अपने आप को 2022 में झोंका है। ये दोनों जैसी निडरता, हिम्मत से मोदी के विरोध में खून पसीना बहा रहे हैं, वह मामूली बात नहीं। यह समझने वाली बात है कि इरादे, मेहनत और धुन में नरेंद्र मोदी, अरविंद केजरीवाल और राहुल गांधी में मोटा फर्क नहीं है। तीनों नेताओं के स्वभाव, चरित्र और जिद्द व इमेज पर जरा बारीकी से गौर करें। इनके जनता में मैसेजिंग के अंदाज और सफलता असफलताओं पर भी गौर करें। तीनों का कमाल का मतलब है। सवाल है, इससे देश का क्या बन रहा है या क्या बना है? जाहिर है सत्ता, साधन और हिंदू आइडिया की बदौलत मोदी जहां अजेय हैं, वहीं केजरीवाल उनके फार्मूलों पर हिंदुओं में अपने को मोदी का विकल्प व उत्तराधिकारी बनाते हुए, दूसरी तरफ राहुल गांधी सड़क नापते हुए।
तीनों की जिद्द अद्भुत है। कोई साक्षात भगवान बना है, कोई गरीबों का मसीहा, तो कोई शक्तिमान पैदल यात्री। एक मायने में तीनों की जिद्द मजबूरी में है। नरेंद्र मोदी को लगातार क्योंकि सत्ता के एवरेस्ट पर बैठे रहना है तो उन्हें अपने आप को दिन रात जोके रहना है। उनका सियासी अस्तित्व तभी है जब वे लगातार चुनाव जीतते रहें। उधर अरविंद केजरीवाल के लिए जरूरी है जो वे जमीनी अखाड़े में लगातार बने रहें, अन्यथा मोदी की सत्ता के आगे वे एक चींटी की तरह हैं। राहुल गांधी की जिद भी बचाव के खातिर है। इसलिए तीनों की राजनीति सहज नहीं है। मगर नरेंद्र मोदी क्योंकि सत्ता का एकाधिकारी चेहरा है तो बाकी दो की मेहनत मोटा मोटी जाया होते हुए नजर आएगी। यह हकीकत हिमाचल प्रदेश और गुजरात के चुनावों में भी कुछ जाहिर हुई है। मैं मोटा मोटी मानता हूं कि भक्त हिंदुओं की मनोदशा में एवरेस्ट पर झंडा लिए हुए हर हर मोदी को मजे से चुनाव जीतना चाहिए। उन जैसा भव्य अवतार सर्वशक्तिमान बनने के लिए अरविंद केजरीवाल को अभी बहुत प्रपंच, झूठ, श्रृंगार, नौटंकिया, अभिनय, दिखावा और पूजा पाठ करना होगा। उनकी नाटक कंपनी फिलहाल नरेंद्र मोदी की नाटक कंपनी का छोटा सा एक लघु एडिशन है। दरअसल नरेंद्र मोदी उस ब्रांड के मालिक, सीईओ, सीटीओ, सीएफओ और मार्केटिंग व कम्युनिकेशन के हेड है, जो अकेले वह नुस्खा पाए हुए जिससे हिंदुओं में भक्ति उपजे। नरेंद्र मोदी को फायदा है जो सत्ता, रिसोर्सेस या कि पुरानी पूंजी, मेन पावर, हिंदू आइडिया का कच्चा माल और हिंदू ढाबे के बोर्ड की विश्वसनीयता के वे मालिक हैं। उनका एक फोन ही बहुत है। याद करें, उन्होंने हिमाचल में भाजपा के एक बागी को चुनाव मैदान से हटने के लिए फोन किया तो क्या कहा? उसमें उनका कहना था, मैं तुमसे फोन पर बात कर रहा हूं तो इसका अर्थ समझो। मतलब यह भाव कि जब खुद भगवान तुमसे बात कर रहे हैं तो तुम बैठो। सो हिमाचल और गुजरात दोनों राज्यों में नरेंद्र मोदी का अवतारी रूप फिलहाल हिंदुओं में हावी है और उसी पर शायद ठप्पा लगे। बावजूद इसके मैं पहले ही ऐसा मानकर चुनावी मुकाबले को, उसके मज़े को ख़त्म नहीं करना चाहता हूँ और ये हर सच्चे लोकतांत्रिक नागरिक को भी नहीं करना चाहिए। उसे मतदान तक मुकाबला बराबरी का सोचना चाहिए। यदि विपक्ष कमज़ोर है तो उसका हौसला भी बढ़ाना चाहिए। इसलिए भले मोदी अल्टीमेटली जीते तो जीते, फिलहाल तो हम माने कि हिमाचल और गुजरात दोनों जगह अनहोनी होगी। सर्वशक्तिमान नरेंद्र मोदी के जादू से लोग उबे हुए फिलहाल दिखलाई देंगे। दोनों प्रदेशों में केंद्र और राज्य सरकारों के खिलाफ जबरदस्त एंटी इनकम्बेंसी माननी चाहिए। लोग थके हुए हैं, ऊब चुके हैं, बासी कड़ी से सबका स्वाद बिगड़ा हुआ है। तभी तो भाजपा ने अपने पुराने उम्मीदवारों, आला नेताओं, पूर्व मुख्यमंत्री से लेकर मंत्रियों को चुनाव में नहीं उतारा है। सो उम्मीद की जानी चाहिए कि केजरीवाल और राहुल गांधी की मेहनत को इन दो चुनावों में जनता कुछ मान्यता देगी।
Do not forget to subscribe to our channel for all the latest gupshup on politics and my take on world affairs.